देखिए, जिनको अपने काम से मोहब्बत होती है उनको फुर्सत नहीं मिलती अपने काम से ही। देखिए, आज है दो मार्च का दिन और आज की वीडियो में टोटल दस मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। देखिए देखिए एक इन्फॉर्मेशन आपको ये देनी है कि कल मैंने जो है शाम को दस बजे जो है मंथली करंट अफेयर का वीडियो अपलोड कर दिया था फरवरी महीने का। तो फरवरी महीने के सभी प्रश्नों का रिवीजन आप कर लीजिएगा उस वीडियो को देखकर, और उसमें फुल डिटेल वाली PDF भी आपको मिल जाएगी, तो आप वहाँ पे जाके उसको परचेज भी कर सकते हैं। और देखिए, कल थोड़ा सा एक मिस्टेक हो गया था, कल मेरा वीडियो था बारह मिनट का, लेकिन दुर्भाग्यवश केवल उसमें आठ मिनट का ही वीडियो अपलोड हो पाया। तो देखिए, कल का जो PDF था वो फुल था, ठीक है। तो PDF को डाउनलोड करके पूरा प्रश्न जो छूटा था, तीन प्रश्न, उसको आप जो है एक बार फिर से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लिंक से पहले बता दूं, जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देंगे और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। देखिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो देखिए, हर साल हम एक मार्च को विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस मनाते हैं, यानी कि वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे मनाते हैं। और देखिए, 2023 का जो आपका विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस है, इसकी थीम है भविष्य की पीढ़ियों की सुरक्षा के लिए दुनिया के अग्रणी उद्योग विशेषज्ञों को एकजुट करना। और देखिए, वर्ष 1990 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने आधिकारिक तौर पर 1 मार्च को विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस के रूप में नामित किया था और उसके बाद से हर साल 1 मार्च को ये दिवस मनाया जा रहा है। तो याद रखिएगा, 1 मार्च को विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। और 2023 की इसकी थीम क्या है? भविष्य की पीढ़ियों को सुरक्षा के लिए दुनिया के अग्रणी उद्योग विशेषज्ञों को एकजुट करना। और दूसरा प्रश्न है कि पत्र सूचना कार्यालय, जिसको आप प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो कहते हैं अंग्रेजी में, तो प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के नए प्रधान महानिदेशक कौन बने हैं? तो देखिए, राजेश मल्होत्रा जी बने हैं प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के नए प्रधान महानिदेशक, और इन्होंने इस पद पर सत्येंद्र प्रकाश का स्थान लिया है। और इसके साथ ही जो आपके राजेश मल्होत्रा हैं, ये भारत सरकार के मुख्य प्रवक्ता भी बन गए हैं। और तीसरा कि 1 से 2 मार्च 2023 तक जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की बैठक किस शहर में आयोजित की गई? तो देखिए, आज 2 मार्च है और आज भी चलेगा ये बैठक, यानी कि जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों का बैठक नई दिल्ली में। तो 1 से 2 मार्च तक जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की बैठक नई दिल्ली में आयोजित की जा रही है। और देखिए, इस बैठक में भारत के द्वारा आमंत्रित गैर जी ट्वेंटी सदस्यों सहित 40 देशों के प्रतिनिधि और बहुपक्षीय संगठन भाग ले रहे हैं। और इसको लीड करेंगे भारत के विदेश मंत्री, जिनका नाम क्या है? एस जयशंकर। देखिए, विदेश मंत्रियों की बैठक जी ट्वेंटी की सबसे महत्वपूर्ण बैठकों में से एक है और इस बैठक में यूक्रेन संकट सहित कई प्रमुख मुद्दों पर चर्चा की जाएगी।
चौथा की जीएसएम एसोसिएशन के द्वारा किस देश को गवर्नमेंट लीडरशिप अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है? तो देखिए जीएसएम एसोसिएशन के द्वारा अभी हाल ही में भारत को गवर्नमेंट लीडरशिप अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है। देखिए जीएसएम यानी कि global system for mobile association ने अभी हाल ही में दूरसंचार नीति और विनियमन में बेहतर प्रगति के लिए भारत को गवर्नमेंट लीडरशिप अवार्ड 2023 से सम्मानित किया है। देखिए जो ग्लोबल सिस्टम फॉर मोबाइल यानी कि जीएसएम है, ये वैश्विक दूर संचार तंत्र में 750 से अधिक मोबाइल ऑपरेटरों और 400 कंपनियों का लीडरशिप करता है। और ये अवार्ड दूर संचार सुधारों और सक्षम नीतियों को मान्यता देने के लिए प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। और देखिए जीएसएम एसोसिएशन की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। पांचवा प्रश्न की हाल ही में अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने किसे अपना साइंस चीफ नियुक्त किया? तो देखिए नासा ने भी हाल ही में निकोला फॉक्स को अपना साइंस चीफ अपॉइंट किया है। देखिए नासा ने लंबे समय से सौर वैज्ञानिक रही निकोला फॉक्स को नासा के साइंस चीफ के रूप में नियुक्त किया है और ये सूर्य का अध्ययन करने वाले पार्कर सोलर प्रोब मिशन की पूर्व शीर्ष वैज्ञानिक रह चुकी हैं निकोला फॉक्स। देखिए निकोला फॉक्स जो है नासा के विज्ञान निदेशालय का नेतृत्व करेंगी, जो लगभग सात बिलियन डॉलर के वार्षिक बजट वाली एक यूनिट है। और निकोला फॉक्स जो है इन्होंने इस पद पर स्विस अमेरिकी साइंटिस्ट थॉमस जुर्बुचेन की जगह ली है। याद रखिएगा निकोला फॉक्स जो है ये नासा की जो है साइंस चीफ अपॉइंट की गई है हाल ही में। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसने पश्चिमी नौसेना कमान के flag officer officer commanding in chief का पदभार संभाला? तो देखिए जो दिनेश कुमार त्रिपाठी हैं, इन्होंने अभी हाल ही में पश्चिमी नौसेना कमान के flag officer commanding in chief का पदभार संभाला है और इन्होंने इस पद पर अजेंद्र बहादुर सिंह का स्थान लिया है। सातवां प्रश्न की नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 का महिला एकल का खिताब किसने जीता? तो देखिए हाल ही में नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 जो आयोजित की गई थी, इसमें महिला एकल का खिताब अनुपमा उपाध्याय ने जीता है और जो आपकी पूर्व विश्व जूनियर नंबर एक खिलाड़ी अनुपमा उपाध्याय, इन्होंने बालेवाड़ी स्टेडियम में आयोजित इस सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप में आकर्षी कश्यप को हराकर इस खिताब को जीता, यानी कि महिला एकल का खिताब जीता। तो ये तो बात हो गई महिला एकल की। इसमें जो पुरुष एकल का खिताब था नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में, तो इसको जो है मिथुन मंजूनाथ ने जीता और मंजूनाथ ने जो है फाइनल मैच में प्रियांशु रजावत को हराकर जो आपका ये पुरुष एकल का खिताब था नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में इसको जीता था। और देखिए शीर्ष वरीयता प्राप्त गायत्री गोपीचंद और त्रिशा जॉली ने महिला युगल का खिताब जीता और इस चैंपियनशिप में हेम नागेंद्र बाबू और कनिका कंवल ने मिश्रित युगल का टाइटल अपने नाम किया था।
आठवां की ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स की रिपोर्ट के मुताबिक एक बार फिर दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने? तो देखिए, ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स के रिपोर्ट के मुताबिक एक बार फिर से दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति एलन मस्क बन गए हैं। एलन मस्क जो है ये टेस्ला कंपनी के मालिक हैं। देखिए, ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स की रिपोर्ट के मुताबिक टेस्ला के सीईओ एलन मस्क जो है कुल एक सौ सत्तासी बिलियन डॉलर की संपत्ति के साथ इन्होंने 28 फरवरी को एक बार फिर दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति ये बन गए। और अब इस सूची में यानी कि दुनिया के सबसे अमीर व्यक्तियों की सूची में एलन मस्क पहले नंबर पर आ गए हैं और दूसरे स्थान पर इस सूची में बर्नार्ड अर्नाल्ट हैं जो कि पहले स्थान पर हुआ करते थे और तीसरे स्थान पर जेफ बेजोस आ गए हैं। नवा प्रश्न है, मूडीज़ के अनुसार भारत 2023 में कितने प्रतिशत की वास्तविक जीडीपी वृद्धि दर्ज करेगा? तो देखिए, मूडीज इन्वेस्टर सर्विस ने हाल ही में बताया कि 2023 में भारत जो है वास्तविक जीडीपी वृद्धि दर जो है दर्ज करेगा पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत की। देखिए, मूडीज़ का जो अनुमान था ये जो है 2023 में भारत की वास्तविक जीडीपी वृद्धि दर पाँच दशमलव पाँच परसेंट रहेगी, जो कि पहले पाँच परसेंट हुआ करता था। यानी कि पहले कहा था इसने पाँच परसेंट की ग्रोथ करेगी, लेकिन अब इसको पाँच दशमलव पाँच परसेंट कर दिया है। और साथ ही मूडीज़ ने बताया कि 2024 में भारत का जीडीपी ग्रोथ रेट 6.5 परसेंट रहेगा। और दसवां की हाल ही में सिंगापुर एयरलाइंस को 26.7 करोड़ डॉलर के निवेश के बाद एयर इंडिया समूह में कितने प्रतिशत की हिस्सेदारी मिली है? तो देखिए, सिंगापुर एयरलाइंस को 26.7 करोड़ डॉलर के निवेश के बाद जो है एयर इंडिया समूह में 25.1 परसेंट की हिस्सेदारी मिली है। और देखिए, इस सौदे के माध्यम से सिंगापुर एयरलाइंस टाटा के साथ अपने संबंधों को मजबूत करेगा और आकार के मामलों में विस्तारा से चार से पाँच गुना बड़ी कंपनी में तत्काल रणनीतिक स्थिति हासिल करेगा। तो ये थे आपके आज के करंट अफेयर के सभी प्रश्न जो कि मैंने बहुत कम समय में कवर कर दिए। और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन पे। तो इससे पहले बता दूं कि जिन लोगों ने मंथली करंट अफेयर का वीडियो नहीं देखा उसको देख लेंगे और PDF को जरूर परचेज कर लेंगे। इससे क्या होगा, मुझे आर्थिक मदद मिल जाएगी और आप लोगों को PDF मिल जाएगा पूरे महीने के डिटेल वाला PDF, ठीक है। देखिए, पहला प्रश्न आपके लिए कि पेप्सी के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं बताइए। और आपको बताना है कि हाल ही में पीएम मोदी ने किस स्थान पर कर्नाटक की संस्कृति, परंपराओं और इतिहास का जश्न मनाने के लिए बारिसु कन्नड़ दिमावा सांस्कृतिक उत्सव का उद्घाटन किया, बताइए। और आपको बताना है कि किस खिलाड़ी ने वर्ष 2022 के फीफा फुटबॉल अवार्ड्स में बेस्ट मेंस फुटबॉलर का अवार्ड जीता है। और आपको बताना है कि हाल ही में जापान ने उत्तर प्रदेश में कितने करोड़ रुपए का निवेश करने की घोषणा की है।
और राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 की थीम क्या है बताइए। देखिए, कल के वीडियो में मैंने ये बताया था, लेकिन कल का वीडियो थोड़ा सा जो है बीच में कट गया था, तो PDF को डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। कल का जो है PDF जो है इसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कल के वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और साथ में टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन के क्षेत्रों की। देखिए, महिला t20worldcup 2023 का खिताब जो है ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। और महिला t20worldcup में सर्वाधिक विकेट लेने वाली खिलाड़ी शबनीम इस्माइल बन गई हैं। और कतर ओपन टेनिस 2023 का टाइटल जीता है डेनियल मेदवेदेव ने। और अभी हाल ही में पीएम मोदी ने जो है कर्नाटका राज्य में शिवमोगा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया था। और यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के द्वारा जारी इंटरनेशनल आईपी इंडेक्स में भारत की रैंक बयालीसवीं है। तो इसी प्रश्न के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। और देखिए, पिछले महीने में जैसे आप लोगों ने मदद की थी मेरी, इस महीने में भी आप मुझे डोनेट करके मदद कर सकते हैं। ये मेरा बैंक अकाउंट नंबर है और ये आपका I S I F S C code है और ये मेरा यू पी I number है। देखिए, मेरा नंबर चेंज हो चुका है। अब आप लोग अगर मैसेज करना चाहते हैं, व्हाट्सएप पे जुड़े रहना चाहते हैं, तो ये वाला नंबर मेरा नोट कर लीजिए, nine three zero five zero zero six four six four, यही मेरा यू पी I number भी है। तो इसी के साथ आज का ये वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद।